Hi, this is Masroof, you watching Technical Recon. दोस्तों, आपको इस बात को सुन के काफ़ी हैरानी होगी कि आप अपनी रियल लाइफ में, अपनी असल ज़िंदगी में एक आयरन मैन, एक सुपरमैन बन सकते हो। ये सारी जो फ्यूचरिस्टिक बातें हैं, आपने हॉलीवुड मूवीज़ वगैरह में देखा होगा, उसमें एक ह्यूमन बॉडी में, एक इंसान की बॉडी में एक ऐसे चिप को इम्प्लांट किया जाता है, उनके brain में एक ऐसे चिप को इम्प्लांट किया जाता है, उनमें काफ़ी एनर्जी आ जाती है, वो एक आयरन मैन और एक सुपरमैन बन जाता है, फिर वो हवा में उड़ने लगता है। तो आप उस चीज़ को कर सकती हो, आप अपनी लाइफ में उस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकते हो जिस चीज़ को आप इम्प्लीमेंट करना चाहते हो। लाइक सपोज आप एक डांसर बनना चाहते हो, आप डांसिंग सीख सकते हो, आप एक सिंगर बनना चाहते हो, सिंगिंग सीख सकते हो। मतलब आप अपनी ज़िंदगी में जिस चीज़ को करना चाहते हो वो सारी चीज़ें आप कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ एक चिप की मदद से, जिसका नाम है Neuralink Chip. आपने Elon musk का नाम तो सुना ही होगा,
To the Neuralink product demo. I'm really excited to show you.
जो मोस्ट वैल्यूएबल इलेक्ट्रिक कार बनाने वाले कंपनी टेस्ला के ऑनर है और स्पेस एक्स के भी ऑनर है, जो एरो स्पेस पे काम करती है। वो एक फ्यूचरिस्टिक सोच रखने वाले व्यक्ति हैं, जिनका इनका सोच है कि आम इंसानों से हट के है। वो सोचते हैं कि एक टाइम ऐसा आएगा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक ह्यूमन की brain से ज़्यादा काम करेगा। क्यों ना एक इंसान की बॉडी में एक ऐसे चिप को इम्प्लांट किया जाए जिससे एक इंसान एक सुपर ह्यूमन बन जाए। आप इसके लिए इस वीडियो को देख सकते हैं कि Neuralink है क्या। Neuralink एक छोटा सा चिप है जो आपके brain में इंसर्ट किया जाएगा। ये काफ़ी छोटा होगा, जो समथिंग फोर टू सिक्स माइक्रोन का होगा। फिर इस आपके brain को एक सिस्टम से कनेक्ट किया जाएगा ताकि आपके brain को भी सिग्नल भेजे तो उस कंप्यूटर में उसको नोट डाउन किया जा सके। ठीक इसी तरीके से जैसा कि एक नेचुरल ह्यूमन बॉडी का जो न्यूरॉन्स होता है वह काम करता है, तो न्यूरॉन्स को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट होता है डेंड्राइट होता है, उसके बाद सोमा होता है और एक्सन होता है। डेंड्राइट्स का काम ये होता है कि सपोज आपको किसी ने इस तरीके से पिंच किया तो डेंड्राइट्स आपके brain को सिग्नल पहुंचाता है। और सोमा का काम क्या होता है, उसको कंप्यूट करता है, उसको एनालिसिस करता है कि आपको किसने पिंच किया। और एक्सोन का काम क्या होता है, एक्सोन आपको एक सिग्नल, आपके जो सिग्नल को आउट करता है, सामने वालों को आपको हिट करना है, क्या करना है। ठीक इसी तरीके से चिप को आपके brain में इंसर्ट किया जाएगा। उसमें काफ़ी सारे इलेक्ट्रोड्स होंगे, आप बहुत सारे थिन वायर होंगे जो आपके जो हेयर से काफ़ी ज़्यादा थिन होगा। आपके नियर बाई जो न्यूरॉन्स है उसके नियर बाई में इसको डाला जाएगा। जैसा आपके न्यूरॉन्स एक इलेक्ट्रिक करंट जनरेट करता है, ठीक उसी तरीके से ये भी जो इलेक्ट्रोड होंगे ये भी इलेक्ट्रिक करंट जनरेट करेगा।
और आपकी brain को एक सिग्नल पहुंचाएगा। जैसा कि हेल्दी इंसान के जो brain एक सिग्नल पहुंचाता है, उसी तरीके से एक आपको सिग्नल पहुंचाएगा। इंसान जब काम करना बंद कर देता है, जब उनके डेंड्राइट्स उनके brain को सिग्नल नहीं पहुंचाता है, तो ये आपके सिग्नल पहुंचाने का काम करेगा। अब बात करते हैं जो आपके सबसे काम की चीज़ है, इसको ऐसे इंसान के brain में इंसर्ट किया जाएगा जो पैरालिसिस है, लकवाग्रस्त है, जिनके brain डैमेज है, हियरिंग लॉस है, जो ब्लाइंडनेस है, एडिक्शन है, डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, इस तरह के जिनको इशू है, सीजर है, कि brain में इनको इंसर्ट किया जाएगा ताकि एक पैरालिसिस इंसान एक हेल्दी पर्सन की तरह चल फिर सके। तो ऐसे इंसान की brain में इसको इंसर्ट किया जाएगा। दोस्तों ये जो चिप है, कॉइन साइज चिप है, इसको मेडिकल एक्सपर्ट के थ्रू आपके brain में इंसर्ट किया जाएगा। तो मैनुअली इंसर्ट नहीं किया जाएगा कि हो सकता है कि मैनुअली अगर इंसर्ट करें तो हो सकता है किसी तरह के इशूज आ जाए, हो सकता है brain डैमेज हो जाए। तो इनके लिए एक सर्जिकल रोबोट बनाया गया है, जिस सर्जिकल रोबोट के थ्रू आपके brain में इंसर्ट किया जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी जो प्रिसाइजली वर्क करता है और किसी तरह के भी इश्यूज ना आए। हो सकता है कि इंसान, हो सकता है कि मैनुअली काम करते वक्त किसी तरह के इश्यूज आए, इंसान की जान भी जा सकती है। तो ऐसे कंडीशन में इसको सर्जिकल रोबोट के थ्रू इसके brain में इंसर्ट किया जाएगा। इनिशियली जो Neuralink Chip को एक मंकी में एक्सपेरिमेंट किया गया था, ये भी सक्सेस रहा। उसके बाद pig पे एक्सपेरिमेंट किया गया, pig में भी ये एक्सपेरिमेंट सक्सेस रहा, क्योंकि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इनके सारे मूवमेंट्स को, एक्टिविटीज़ को नोट किया जा रहा है। खाते वक्त क्या सोचता है, ये हैप्पी होता है तो क्या सोचता है, बैठते वक्त क्या करता है, सारी मूवमेंट्स को इनका नोट किया जा रहा है। कंप्यूटर को सिग्नल भेज रहा है कि ये किस वक्त क्या करता है, इनके सारी चीज़ों को नोट किया जा रहा है। ट्रेडमिल में चलते वक्त क्या करता है, इनके मूवमेंट में ये किस तरह का वर्क करता है, इनके सारी एक्टिविटीज़ को नोट किया जा रहा है। You know this something to be big in the technology. जैसा कि आप सोच सकते हैं कि एक छोटी सी चिप आपके दिमाग को हिला सकता है, आपके brain में इंसर्ट किया जाएगा। एक पैरालिसिस और लकवाग्रस्त इंसान चल फिर सकता है, एक ब्लाइंडनेस इंसान को दृष्टि मिल सकती है, जिसके स्पाइनल को डैमेज है वो चल फिर सकता है। तो टेक्नोलॉजी हमारी लाइफ को किस तरीके से बदल रही है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।